देखिए, सबसे पहले तो प्यारे विद्यार्थियों, तरुण स्कूल के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा 12th विषय अनिवार्य हिंदी काव्य खंड या पद्य भाग के अंतर्गत अध्याय एक संतवाणी के अंतर्गत पार्ट एक कबीरदास जी के बारे में पढ़ेंगे। बोर्ड परीक्षा के अंतर्गत कवि परिचय आता है, कवि एवं साहित्य परिचय जो चार नंबर का प्रश्न आता है। तो इस पद्य खंड में से व्याख्याएँ भी आती है जो छः नंबर की होती है। तो देखिए, सबसे पहले कबीरदास जी का जीवन एवं साहित्य परिचय। हिंदी साहित्य के भक्ति काल में ज्ञानेश्वरी शाखा के प्रतिनिधि कवि या प्रमुख कवि कबीरदास जी का जन्म सन तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में काशी में हुआ था और मृत्यु पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुई, अठारह ईस्वी में हुई। ये एकमात्र ऐसे कवि जिनका जीवन काल है वो तीन शताब्दियों में माना जाता है। अगर हम विक्रम संवत की बात करें तो कबीरदास जी का जन्म चौदह सौ पचपन ईस्वी में हुआ और मृत्यु पंद्रह सौ पिचहत्तर ईस्वी में हुई। कबीरदास जी का लालन पालन या पालन पोषण एक निसंतान दंपत्ति ने किया, जिनका नाम नीरू और नीमा था। वे निसंतान थे, संतान नहीं थी। उन्होंने कबीरदास जी का पालन पोषण किया। कबीरदास जी स्वयं अनपढ़ थे, परंतु साधु संगति, साधुओं के साथ रहते हुए आध्यात्मिक चिंतन एवं निर्गुण भक्ति के, भक्ति की भावना से इनके मन में आत्मज्ञान का उदय हुआ और आत्मज्ञान के उदय के कारण ही ये एक महान कवि और समाज सुधारक हुए। उन्होंने उस समय समाज में जो बुराइयाँ थी उसको मिटाने के लिए बहुत प्रयत्न किए। जो समाज में फैली बुराइयाँ थी, जैसे छुआछूत है, धार्मिक आडंबर है, ऊंच नीच एवं बहुदेववाद का कड़ा विरोध किया। जो ये समाज में बुराइयाँ प्रचलित थी उनको मिटाने का कड़ा विरोध किया। वे समाज सुधारक भी थे और साथ में कवि, यानी कवि और समाज सुधारक दोनों थे। कबीरदास जी की प्रमुख रचनाएँ देखिए। इनकी रचनाओं का संकलन बीजक नामक ग्रंथ में किया गया है। इनकी जो संपूर्ण रचनाएँ हैं, एक बीजक नामक ग्रंथ में संकलित है, संकलन है और बीजक के प्रमुख तीन भाग हैं। पहला भाग है साकी, शब्द और रमेने। पहला साकी, दूसरा शब्द और तीसरा रमेने। तो हमारी इस कक्षा बारह की पाठ्य पुस्तक से संबंधित जो प्रमुख कबीरदास जी के सात दोहे हैं, वो साकी से लिए गए हैं। और इनके प्रमुख दोहे देखिए। पहला दोहा है, त्याग तो ऐसा कीजिए सब कुछ एक ही बार, सब प्रभु का मेरा नहीं, निहचे किया विचार। तो इसमें ये जो दोहा है कि संत कवि कबीरदास द्वारा रचित संतवाणी शीर्षक पाठ से लिया गया है और इसमें जीवन में त्याग और शीलता का महत्व बताया है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि त्याग तो ऐसा कीजिए कि सब कुछ एक ही बार में दूसरों को अर्पित कर देना चाहिए। त्याग करते समय अपना प्रय की भावना नहीं होनी चाहिए, जो भी है वो एक बार में त्याग कर देना चाहिए। ऐसा विचार होना चाहिए कि जो दिया हुआ है वो सब प्रभु का है, सब प्रभु का मेरा नहीं। ऐसा विचार करके हमें त्याग कर देना चाहिए, अर्पण कर देना चाहिए, क्योंकि जो दिया हुआ है वो सब प्रभु का है। ऐसी मन में भावना होनी चाहिए। तो इसमें त्याग करने में लालच या मोह नहीं रखने का उपदेश दिया गया है। फिर अगला दोहा देखिए, कबीरदास जी कहते हैं कि सुनिए गुण की वार्ता, ओ गुण लीजे नहीं, हंस क्षीर को गैत है, नीर सो त्यागे जाई। तो इसमें ये जो कबीरदास द्वारा रचित दोहा है, कवि ने अच्छे गुणों को ग्रहण करने और अवगुणों को त्यागने का उपदेश दिया है। कबीरदास जी कहते हैं कि गुणों का महत्व एवं श्रेष्ठता को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए, उनको सुन लेना चाहिए और अवगुणों को कभी भी धारण नहीं करना चाहिए। अवगुण लीजिए नहीं, अवगुणों को कभी भी धारण मत कीजिए। जिस प्रकार हंस एक पक्षी है जो हंस क्षीर को कहता है, नीर सो त्यागे जाए, यानी हंस है वो क्षीर अर्थात दूध को ग्रहण करता है, नीर सो त्यागे जाए और पानी को त्याग देता है। जिस प्रकार पानी और दूध का मिश्रण होता है और हंस नामक पक्षी उनमें से सार की चीज़ को निकाल लेता है अर्थात दूध को निकाल लेता है, यानी अच्छे गुणों को ग्रहण कर लेता है और अवगुणों को छोड़ देता है, यानी पानी को छोड़ देता है, तो उसी प्रकार मनुष्य को भी अच्छे गुणों को धारण करना चाहिए और अवगुणों को छोड़ देना चाहिए।
फिर अगला दोहा है, छोड़े जब अभिमान को सुखी भया सब जीव, भावे कोई कछु कहे मेरे ये निज पीव। तो ये दोहा कबीरदास जी द्वारा रचित साखी से लिया गया है और इस पाठ्य पुस्तक में संतवाणी शीर्षक से लिया गया है। और इसमें कबीरदास जी कहते हैं कि मन में अभिमान नहीं होना चाहिए, अहंकार नहीं होना चाहिए, परमात्मा की भक्ति का भाव होना चाहिए। तो कबीरदास जी कहते हैं कि मन में अभिमान नहीं होता है और वो अभिमान छोड़ देता है तो उससे चारों तरफ से सुख ही सुख मिलता है। वो जीव है, वो सुख की, उस जीव को सुख की आनंद, सुख की प्रतीति होती है, सुख मिलता है। और जब वो अभिमान छोड़ता है और परमात्मा की भक्ति में लीन हो जाता है तो उसके लिए सांसारिक और से चारों तरफ से लोग अनेक प्रकार की भावनाएं उनके ऊपर कहते हैं। तो कबीरदास कहते हैं, भावे कोई कुछ गन भले ही कोई कुछ भी कहे, मेरे ये निज पीवन, मेरे हृदय के अंदर मेरे प्रियतम पर, परमात्मा की भावना होनी चाहिए और उससे ही सच्चे आनंद की प्रतीति होती है, सच्चा आनंद मिलता है, सच्चा सुख मिलता है। यानी भावना है वो परमात्मा के प्रति होनी चाहिए। फिर अगला दोहा है कि जाति न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो मियान। तो इसमें संत कवि कबीरदास द्वारा रचित ये दोहा, जिसमें साधु या संजन की बाहरी वेशभूषा की अपेक्षा ज्ञान को महत्व देने के लिए क्या गया है। साधु संतों की जो बाहरी पहच, जो पहचान है वो बाहरी ज्ञान से होती है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि कोई भी साधु या संजन है उसकी जाति मत पूछो, जाति से उसकी उसकी पहचान ज्ञान से होती है। तो उनसे हमें ज्ञान की बातें करनी चाहिए। जाति या बाहरी पोशाक को देख करके कोई संत या महात्मा बड़ा नहीं होता है, बड़ा ज्ञान से होता है। जैसे कि मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो ज्ञान। साधु संतों की बात आती है तो जाति से उसकी पहचान नहीं होती। उसी प्रकार कबीरदास ने दूसरा उदाहरण दिया है कि जब हमें तलवार खरीदनी है तो तलवार का ही मूल्य पूछो, क्योंकि गुणवान वस्तु या बहुमूल्य वस्तु है वो तलवार है।
और आगे कविता कबीरदास जी कहते हैं कि पड़ा रहने दो म्यान, यानी म्यान है वो बाहरी कवच है, उसको पड़ा रहने दो, उसकी तरफ ध्यान मत दो। फिर अगला दोहा है, संत कवि कबीरदास जी कहते हैं कि संगत कीजिए साधु की, कभी न निष्फल होई, लोहा पारस परसते सो भी कंचन होई। तो ये जो दोहा है कबीरदास जी द्वारा रचित संत जनों की संगति को सदैव हितकर बताया। साधु जनों की संगति में रहना ही मनुष्य जीवन के लिए हितकर है, भलाई है। उन्होंने कहा कि संगत कीजिए साधु की। कबीरदास जी कहते हैं कि संग, हमें संगति करनी है तो साधु संतों की ही करनी है, क्योंकि साधु संतों की संगति कभी भी निष्फल नहीं होती है, उसका फल अवश्य मिलता है, वो कभी निष्फल नहीं जाती। साधु संतों की जो संगति है, जिस प्रकार लोहा जो जंक लगा हुआ है, लोहा परस परसते, जंक लगा हुआ लोहा अगर परस इन पत्थर के परस इन स्पर्श से, जंक लगा हुआ लोहा पत्थर के स्पर्श से स्पर्श होता है तो सो भी कंचन हो, इन सोने के समान चमकने लगता है, कंचन हो जाता है, वो भी उजला हो जाता है। इस प्रकार साधु संतों की संगति करने से मन उज्जवल एवं निर्मल हो जाता है और ऐसे लोगों की संगति कभी भी निष्फल नहीं होती है, उसका फल अवश्य मिलता है। अगले दो में देखिए कबीरदास जी कहते हैं कि मारिए आशा सांपनी जिन डसिया संसार, ताकि औषध तोष है ये गुरु मंत्र विचार। तो इसमें कबीरदास जी द्वारा रचित ये दोहा कबीरदास जी इसमें दुराशा को त्यागने और संतोष अपनाने का उपदेश देते हैं कि हमें दुराशा को त्याग देना चाहिए, मन में संतोष धारण करना चाहिए, ऐसा उपदेश दिया है। और आगे कबीरदास जी कहते हैं कि जिससे सारा संसार रहता, सभी लोग परेशान रहते हैं, बेचैन रहते हैं, उसी दुराशा रूपी या निराशा रूपी सर्पणी को त्याग देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए, उस सर्पणी को मार दो, दुराशा को छोड़ दो। और दुराशा को छोड़ने के लिए हमारे पास जो दवा है वो संतोष है, यानी उसकी जो औषधि है वो संतोष है। मन में संतोष धारण करना ही सब जो परेशानियां हैं उस परेशानियों का हल है। संतोष ही सबसे बड़ा सुखी होता है। ये गुरु मंत्र विचार, कबीरदास जी कहते हैं यही मेरे गुरु के मंत्र है, यही मेरे गुरु के विचार है। फिर अगला दोहा देखिए, कागा काको धन हरे, कोयल काको देत, मीठा शब्द सुनाई के जग अपनों कर लेत। तो इसमें कबीरदास जी द्वारा रचित दोहा इसमें के व्यवहार का संदेश दिया गया है कि हमें वाणी हमेशा मीठी बोलनी चाहिए। कबीरदास जी कहते हैं कौवा किसी का धन हरता नहीं है, धन चुराता नहीं, उस न उनका अपहरण करता है, और कोयल न ही कोयल किसी को धन देती है। लेकिन दोनों में फ़र्क है। जब कौवा बोलता है तो उसकी कर्कश वाणी से लोग परेशान हो जाते हैं, उनको सुनना नहीं चाहते, और उसी समय अगर कोयल बोलती है तो सब लोग सुनने के लिए लालायित रहते हैं, सब प्रसन्न हो जाते हैं, क्योंकि कोयल हमेशा मीठी वाणी बोलती है। मीठा शब्द सुनाई की जग कोयल है वो मीठी वाणी से संसार के सभी लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर लेती है, अपनी ओर मिला लेती है। तो इसमें कोयल और कौवे की वाणी का महत्व बताते हुए कवि ने ये संदेश दिया है कि हमें वाणी में हमेशा मधुरता रखनी चाहिए। इन मधुर वाणी का संदेश दिया है।